कई बार हम लोगों के साथ में प्रॉब्लम होती है कि जब हम ब्रा पहनते हैं तो यहाँ पे कुछ ऐसे पाउचेस जैसे बन जाते हैं या साइड में से स्किन निकलती है, यहाँ पे पाउचेस से बन जाते हैं, या कई बार जो हमारी ब्रा होती है वो हमें बिल्कुल फिट होती है, लेकिन यहाँ से वो साइडों से हमें ऐसे लूज जैसी महसूस होती है, ढीली ढीली लगती है या स्टेप के बाद में ऐसे लूज लगती है। इसका कारण होता है sahi bra size का सिलेक्शन ना करना। अक्सर महिलाओं से जब उनका ब्रा का size पूछा जाता है तो उनका रिप्लाई होता है thirty two, thirty four, thirty six, जबकि ये जो है ये आपका सही मेजरमेंट नहीं है। अगर आप सिर्फ इस मेजरमेंट के हिसाब से अपनी ब्रा परचेस करते हैं तो हो सकता है कि आपके साथ भी इस तरीके की प्रॉब्लम होती हो, पाउचेस बनने की या लूज पड़ जाने वाली या ऐसे ब्रेस्ट लटके हुए रहते हैं, इस तरीके की प्रॉब्लम आप फेस कर सकते हैं। क्योंकि जब हम ब्रा चुनते हैं तो उसके लिए सिर्फ ये मेजरमेंट 34, 36 यही जरूरी नहीं है, साथ में आपके cup size का भी मेजरमेंट बहुत जरूरी है। आज के अपने इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से आप घर पे ही सिंपल तरीके से मेजरमेंट लेके sahi bra का सिलेक्शन कर सकते हैं। आपको ये वीडियो पूरा जरूर देखना चाहिए और जैसे मैंने मेजरमेंट बताया है इसी तरीके से मेजरमेंट लेके अपनी नेक्स्ट ब्रा की परचेजिंग कीजिए और फिर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको कुछ फायदा हुआ या नहीं हुआ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, परफेक्ट मेजरमेंट के लिए सबसे पहले आपको इस तरीके से एक इंची टेप ले लेना है। ये इंची टेप एक नॉर्मल सा इंची टेप है जो लगभग हम सभी के घर में होता है, जो हम सिलाई वगैरह के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसको आपको लेना है और ये जो आपको मेजरमेंट लेने हैं ये आपको बिना कपड़ों के लेने हैं, इवन not ब्रा, कुछ भी आपको नहीं पहनना है, ब्रा भी नहीं पहननी है। और फिर आपको इसका मेजरमेंट लेना है इस तरीके से। टेप को लीजिए और अपने यहाँ पे जहाँ पे आपके ब्रा का बैंड होता है, यानी कि जो ब्रा का नीचे वाली जो हमारी ये स्ट्रिप होती है नीचे की साइड में, यहाँ पे इस तरीके से आपको इसको लपेट लेना है। इस तरीके से पूरा फिट जितना आपका बैठता है उतना आप इस तरीके से इसको मेजर कीजिए। जितना भी आपका मेजरमेंट आ रहा है उसको आप नोट कर लीजिए। जैसे यहाँ पे जो आया है ये 34 आया है, आपका जितना भी आया है आप नोट कर लीजिए। अगर आपका 33 आया है तो आप इसको एज अ 34 कंसिडर कर सकते हैं। अगर आपका ये जो है, अ, 32.5 आया है तो आप इसको एज अ 32 कंसिडर कर सकते हैं। ये जो आपको लेना है ये आपको सिर्फ इवन नंबर में ही लेना है, जो भी आपका नियरेस्ट इवन नंबर हो वो आप ले लीजिए। याद रखना है कि बिल्कुल आपको फिट करके ये मेजरमेंट लेना है। I hope कि आपने मेजरमेंट ले लिया होगा। नेक्स्ट आपको क्या करना है, अगेन इस तरीके से इस टेप को लेना है और यहाँ पे जो आपका सबसे उभरा हुआ वाला हिस्सा है, जहाँ पे सबसे बड़ा आपका जो size आएगा वहां पे आपको इस तरीके से इसको दोबारा से लपेट लेना है। ठीक है, बहुत ज्यादा इसे तंग भी नहीं करना है, एकदम टाइट भी नहीं करना है और ऐसे एकदम ऐसे लूज भी नहीं छोड़ देना है। जितना आपका परफेक्टली बनता है उतना आप इस तरीके से इसको जो है मेजर कर लीजिए। ठीक है, ये मैंने आपको पहले ही बताया कि आपको इसमें कपड़े नहीं पहनने हैं, तब आपको ये मेजरमेंट लेना है इस तरीके से। और जितना भी आपका आता है आप नोट कर लीजिए। जैसे यहाँ पे अभी आया है ये 38, ठीक है, तो हमारा जो band size आया था that is 34 और जो हमने ऊपर बस्ट size लिया है that is 38।
अब क्या करना है आपको, इन दोनों के बीच में जो भी डिफरेंस है 38 एंड 34, जैसे यहाँ पे कितना डिफरेंस है, 4 का डिफरेंस है, समझ रहे हैं ना, 38 माइनस 34 यानी कि 4 इंचेस का डिफरेंस यहाँ पे है। इसी तरीके से आपका भी कुछ ना कुछ डिफरेंस जरूर आएगा। ये आपका 32 और 37 भी हो सकता है, या फिर आपका 32 और 33 भी हो सकता है, 32 और 34 भी हो सकता है, मतलब कितना भी हो सकता है। अब जैसे ये मैं बता रही हूँ कि यहाँ पे जो आया था नीचे वाला 34 और ऊपर वाला आया था 38, 4 का डिफरेंस आया था। तो अब ये जो डिफरेंस आपका आएगा 1 2 3 4 5 जो भी आएगा, अगर आपका जो डिफरेंस है वो 1 इंच का है, दैट्स मीन आपको ए कप आएगा, यानी कि 34 ए। अगर आपका डिफरेंस 2 का है तो यानी कि आपको बी कप आएगा, 3 का है तो सी कप आएगा, 4 का अगर डिफरेंस है तो डी कप आएगा, और अगर 5 का डिफरेंस है तो आपको डबल डी कप आएगा। नॉर्मली इंडियन वीमेन का जो breast size होता है वो इन्हीं कप के मेजरमेंट के आसपास होता है, इससे ज्यादा एक जनरल केस में नहीं होता है। अगर आपका जो डिफरेंस है ये 5 यानी कि डबल डी से भी ज्यादा है तो आपको फिर इससे भी बड़े जो cup size होते हैं उसका आपको परचेजिंग करना है। इसके बाद में फिर एफ आता है और उससे भी ऊपर को फिर आते हैं, तो वो आप देख लीजिए कि आपका कितना डिफरेंस आया है। अगर आपका नीचे वाला जो size है वो 32 है, ऊपर 1 का डिफरेंस है यानी कि 33 है, दैट्स मीन आपको 32 ए size का ब्रा लेना है। उसी तरीके से आपको चेक कर लेना है, अगर ये 36 है ऊपर 38 है, दैट्स मीन आपको 36 बी खरीदना है। नीचे 36 है ऊपर 40 है, दैट्स मीन आपको 36 डी size का खरीदना है। ठीक है, तो इस तरीके से आप इसको मेजर करके एक सही cup size का सिलेक्शन कर सकते हैं और sahi bra को सेलेक्ट कर सकते हैं। जब आप इस तरीके से मेजर करके अपने लिए ब्रा परचेस करेंगे तो आपको इस तरीके के जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि पाउचेस का प्रॉब्लम होता है, लूज जो ब्रा का प्रॉब्लम होता है, ये सारी दिक्कतें आपको बिल्कुल भी नहीं होंगी। यहाँ पे ये जानना भी जरूरी है कि ये जो आपको cup size मिलते हैं ये आपको जो ब्रांडेड ब्राज होती हैं उसी में ही मिलते हैं, या फिर जो थोड़ी सी कॉस्टली वाली होती है मतलब उसी में आपको ये cup size मिलते हैं। अगर आप लोकल मार्केट से थोड़ा सस्ते दामों वाली अगर आप ब्रा खरीदते हैं तो उसमें cup size जनरली लिखे हुए नहीं होते हैं, तो वो नॉर्मली बी या मैक्सिमम सी कप होता है। अगर आप उसको बड़ा कुछ देख के अगर आप ले रहे हो तो आपको सी कप तक मिल जाएगा, अदरवाइज जनरली वो बी कप होते हैं। तो अगर आपका जो size है वो बी और सी से ऊपर है या बी से भी अगर मान लीजिए ऊपर है तो आपको हमेशा थोड़ा सा कॉस्टली वाली ब्रांड वाली ही ब्रा खरीदनी चाहिए। एग्जाम्पल के लिए अगर आप डेली वियर के लिए ढूंढ रहे हैं तो आप टीनेजर का ब्रा खरीद सकते हैं, उसमें आपको सारे cup size अवेलेबल होते हैं। कॉटन का ब्रा होता है, डेली वियर के लिए बहुत अच्छा होता है। ये मैं आपको सिर्फ एक एग्जांपल दे रही हूँ, सिर्फ बता रही हूँ, बाकी आप अपनी मर्जी से किसी भी ब्रांड का कोई भी ब्रा खरीद सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको मेजरमेंट सही से लेना है और सही तरीके से सेलेक्ट करना है। ये इन्फॉर्मेशन आपको जरूर पसंद आई होगी। ज्यादा से ज्यादा महिलाओं के साथ में इस वीडियो को आप शेयर कीजिए, क्योंकि ज्यादातर लेडीज को यही नहीं पता होता किस तरीके से मेजर करना है और उनका एक्चुअली sahi bra का size क्या है, तो उनको भी इससे हेल्प हो जाएगी। आपको अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। इस टॉपिक से जुड़ा हुआ आपका और कोई भी सवाल है तो कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ सकते हैं। अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, फिट रहिए। Thank you.